Justice delayed is justice denied. इसी बात को ध्यान में रखते हुए अब कुछ ऐसी अनसॉल्व मिस्ट्रीज को सॉल्व करने के लिए आ रहे हैं जस्टिस त्यागी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं versatile actor of Bollywood mister Anupam Kher ji की, और उनका साथ देने आ रही हैं वो एक्ट्रेस जो है तो सुपर गॉर्जियस, लेकिन एज स्पेशल सीबीआई ऑफिसर वो कितनी खूबसूरत लग रही हैं और किस अच्छी तरह से कितनी वो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा रही हैं। आइए उन्हीं से जानते हैं, because we have the very beautiful Esha Gupta with us. Both of you welcome on Punjab Kesari Navodaya Times.
Thank you.
So first of all, congratulations to both of you. Trailer is really promising. One day justice delivered. तो सबसे पहले ईशा आपसे जानना चाहेंगे, चाल तो आपकी कछुए सी है मगर दिमाग जो है वो आप लोमड़ी सा रखे हैं, राइट? लक्ष्मी राठी जी, तो आप कितनी तैयार थी जब ये किरदार आपको ऑफर किया गया और क्या-क्या आपने रेफरेंसेस लिए अपने इस कैरेक्टर को प्रिपेयर करने के लिए?
जी, लक्ष्मी राठी। आई थिंक बस द फैक्ट दैट कि हमारे हिंदुस्तान में, हमारे पूरे देश में इतने सारे ऐसे केसेस हम पढ़ते हैं आम आदमियों को लेके, और रोज़ होता है, रोज़ के रोज़ इतने केसेस होते हैं, पेंडिंग चले जा रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन चलती जाती है और पता नहीं चलता क्या हो रहा है। काफ़ी बार देख के ना खुद से लगता है अरे यार, मतलब अभी तक आपको पता नहीं चला इसका खून किसने किया, इसका रेप किसने किया, ये गायब कैसे हुआ। तो वो सब सोच के जब इस मूवी की स्क्रिप्ट आई तो आई वाज लाइक चलो एक बात का अच्छा है कि ये इसका दिमाग चल रहा है लोमड़ी जैसा, तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे देख के स्टोरी में।
हाँ, हम्म।
बट रेफरेंसेस कुछ एज सच नहीं थे, प्रिपरेशन तो बस यही थी कि मूवी की स्क्रिप्ट आई, पढ़ी और कि कैसे लक्ष्मी राठी को बस ढूंढना नहीं है जस्टिस त्यागी को, बट पता करना है उसके दिमाग में घुस के कि इस इंसान ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि जो आप ट्रेलर से भी देखेंगे फैमिली मैन, एंड बोलते हैं ना कि अच्छा इंसान बुरा क्यों करता है वो आपको ज़्यादा इफेक्ट करता है, बुरा इंसान बुरा करता है आपको लगता है अरे वो तो एक्सपेक्टेड है। तो इसका पूरा मूवी में साइकिक यही चल रहा है कि अरे why will he do it. अब एक होता है ना आप किसी को इतना आइडियलाइज करते हैं और फिर आपको पता चलता है अरे इसने कुछ किया है, तो फिल्म उस बारे में है। मेरे लिए ये था रिसर्च की क्यों इतना अच्छा इंसान कुछ ऐसा करेगा।
और हम वो पोस्टर्स में, ट्रेलर में देख भी रहे हैं, every crime reveals a story, है ना?
जी।
अ, सर आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह से अ, आपकी फ़ैन हो जाती हैं फिल्म में और मुझे लगता है रियल लाइफ में सभी लोग आपके आपके फ़ैन हैं इंक्लूडिंग माई सेल्फ। हम जानना चाहेंगे जस्टिस त्यागी को रूल बुक्स के बाहर जाकर ये फैसला क्यों लेना पड़ता है कि वो जो केसेस को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं वो एज अ जज नहीं कर पा रहे हैं, बट बाहर आके वो उसे सॉल्व कर रहे हैं?
See, as people, as human beings, as citizens of any country, हमारे मन में एक होता है कि जो होना चाहिए, जैसे होना चाहिए वो हो, और अगर एक अगर मैं ऐसा कर सकता या ऐसा कर सकती तो मैं ऐसे करता। तो जस्टिस त्यागी का जो एज ए रोल जज का था वो सिर्फ उन्होंने जज के हिसाब से निभाया था, लेकिन उस जज के पीछे एक इंसान था, एक पिता था, एक पति था, एक दादा था, और वो इंसान को लगा कि ये जो चार लोग मैंने छोड़ दिए थे इनको अगर मुझे जस्टिस देना, देना हो एक्चुअल तरीके से तो मैं कैसे दूंगा। तो ये कहानियों में हो सकता है, कभी कभी रियलिटी में भी होता है, आ, ये फिल्मों में हो सकता है, बट इससे एटलीस्ट मन की जो आ, मन में जो भड़ास होती है, जो ऑडियंस देखती है और कहते हैं हाँ इसके साथ ऐसा ही होना चाहिए था, वो आइडेंटिफिकेशन ज़रूर होती है।
ऑफ कोर्स संजय।
जस्टिस त्यागी अपने एक्सटीरियर पे अच्छे इंसान हैं, वो अपने फैमिली को खाने पे ले जाते हैं, उनके साथ वक्त गुजारते हैं, बच्चों के लिए खिलौने लेकर आते हैं, लेकिन वो पूरी कहानी में वो ढूंढते हैं उन लोगों को जिनको सबूतों की कमी की वजह से उनको छोड़ना पड़ा, और उनको फिर नॉर्मल तरीके से नहीं मारते हैं, उनको टॉर्चर करके मारते हैं, उनसे कन्फेशन करवाते हैं। तो बट मेरे लिए एज एन एक्टर ये चैलेंज था कि ये दो किस्म के रोल, दो पहलू जो रोल थे वो बिना किसी बहुत ज़्यादा हीलो हुज्जत के करने थे। That's what made made it challenging for me, the realistic nature of the film and yet the dramatic structure of the film.
Anupam sir, एक और चीज़ यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे, you are playing a जज इन द फिल्म. एक जज की लाइक रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है, बिकॉज अगर as common citizens of a country हम जस्टिस की बात करते हैं, न्याय की बात करते हैं, तो हमारी निगाहें कहीं ना कहीं उस कलम पे टिकी होती हैं जिनसे वो फैसला होने वाला होता है। हम ये जानते हैं कि एविडेंसेस के बेसिस पर ही वो फैसले होते हैं, बट देन एज अ जज कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है कि आप जो फैसला ले रहे हैं वो गलत ना।
It must be very difficult. मैं ये तो कह रहा हूँ कि ये फिल्म आने से पहले मैं हमेशा सोचता था कि जो जज का रोल कर रहा है या जज जो बने हुए हैं, कोई भी जस्टिस मल्होत्रा हुए, जस्टिस चिनॉय हुए, कोई भी है, वो बाकी सब चीज़ें भी हैं। वो जिस दिन एक इनोसेंट आदमी को सज़ा देते होंगे या एक सज़ा याफ्ता क्रिमिनल को छोड़ देते होंगे, वो घर आके शायद अपनी वाइफ से बात करते होंगे कि यार मेरे को मेरे को पता था कि ये क्रिमिनल है, मगर मुझे इसको छोड़ना पड़ा। I think it's it's
और बहुत मुश्किल है वैसे जीना
बहुत मुश्किल होता
या या
वो,
होगा आपको।
बहुत मुश्किल है, कितना गिल्ट रिडन होता होगा।
या या
एक दोनों चीज़ें कि आप एक इनोसेंट को सज़ा दे देते हैं और आप एक क्रिमिनल को छोड़ देते हैं, दोनों
हम्म
बिल्कुल सही कहा।
चीज़ें हैं। I think this film in a that way deals with it. वो आइडियल सिचुएशन नहीं है उसको जो कैरी फॉरवर्ड करते हैं जस्टिस त्यागी, आइडियल सिचुएशन नहीं है, बट मेरे मन में ये जहन में बार बार आता तो था कि ये करते क्या होंगे यार। That's what I feel.
Exactly. Lakshmi Rathi means Esha, आपने जब एक स्पेशल सीबीआई ऑफिसर का किरदार किया तो कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई टुवर्ड्स द ऑडियंस कि आप उसे अच्छे तरीके से प्ले कर पाएँ, और उसके लिए आपको लाइक like, तैयारी तो आपने बताया, लेकिन आपने लाइक uh, क्या चैलेंजेस फेस किए उसके लिए?
Challenges as such I don't think कोई मैं बोलूँगी मैंने फेस किए, बट फॉर ऑडियंस जैसे सर ने बोला स्क्रिप्ट के हिसाब से, देखिए जस्ट स्क्रिप्ट के हिसाब से एक तो जैसे मैंने बोला है जस्टिफाई करना कि क्यों इसे स्टार्टिंग से इसे पता है कि अच्छा जस्टिस त्यागी के पीछे हूँ मैं, मगर वो अपने आप को बार बार काइंड ऑफ दिलासा देती रहती है कि उन्होंने क्यों किया होगा, क्यों ढूंढ रहे होगी, वो वो ऑडियंस को भी जो दिखता है, क्योंकि देखिए अगर आपको काफ़ी बार क्या होता है कि बहुत आदमी बेबस होके भी कुछ कर देता है। एंड आई थिंक वो दिखाया है कि वो वो भड़ास नहीं है जस्टिस त्यागी कि वो बेबस हो जाते हो ना, आपके उस अब कोई ऑप्शन ही नहीं बचा।
हाँ, सही कहा आपने।
हम ये नहीं बोल रहे मूवी में कोई सोशल मैसेज नहीं दे रहे कि आप ऐसा करिए, I am just saying, और वो समझ रही है ये, और वो ऑडियंस की तरफ से देख रही है। बल्कि जब आप ऑडियंस देखेंगे, मूवी देखेंगे आप लोग, आप लोग लक्ष्मी राठी के पॉइंट ऑफ व्यू से जस्टिस त्यागी को देखेंगे कि वो सही जो है वो भी सही है उनका, मगर जो उनका गलत है वो भी गलत नहीं है।
काम करते वक्त डर लगा कभी ऐसा, सिंस आप उनके स्कूल से पढ़े हुए?
नहीं नहीं, ये मुझे डरा रही थी पूरी फिल्म में, मुझे उससे क्या डरती हैं, मेरे को ढूंढ
<laughs>
सुनिए, जो भी है, मैं यही बोल रही हूँ, जो भी है, मैंने अपने गुरु को ढूंढना और दबोचा इस मूवी में।
रही थी। हाँ।
अब बोलो अब ये कौन कर सकता है रियल लाइफ में।
ये मौका मिल गया आपको मतलब, है ना?
मुझे जो जो इन्होंने वो तीन महीने मार मार के हमें एक्टिंग सिखाई है ना, मैंने बोला सर नहीं, बट प्रेशर था।
तब
और मैं हर एक को यही बोल रही थी जब अपनी टीम को भी।
I have seen the film, she is very good in the film. ये ये प्रेशर वेशर बोल के जो है मेरे को ऐसे
Thank you sir. नहीं, पर पता है मुझे प्रेशर क्या था, मैं सच बोल रही हूँ, मुझे प्रेशर ये था कि, और मैं अपनी टीम को भी बोलती थी, अरे सुनो, अगर पहले मैं अगर मैंने एक्टिंग अच्छी नहीं की, अरे हर कोई बोलेगा अनुपम सर की गलती है।
हाँ, I know that was a good one.
<laughs> तो एक्साइटेड मैं बहुत थी। You know I know कि मैं ये एक चीज़ बार बार बोल रही हूँ, बट रियली मेरे लिए it's a you know I been one of those की गुरु भगवान कि, क्योंकि हमें वो बचपन से सिखाया गया है। My grandfather was Allahabad University में प्रिंसिपल एट वन पॉइंट, तो it's an upbringing we been seeing. तो I am not putting him on a pedestal, but मेरे लिए गुरु एक बहुत बड़ी चीज़ होती है जो मेरे लिए अनुपम सर पूरी ज़िंदगी रहेंगे। But talking to him and वो बात करना एंड उन्हीं को ढूंढना एंड उन्हीं के पीछे पड़ना, it was it was exciting. मैं अच्छा था कि मैं उनके खिलाफ थी।
उन्हीं की ऐसी तैसी करना बेसिकली।
<laughs> उनके खिलाफ रह के मुझे मज़ा आया। अगर सर के साथ होती ना तो लगता अच्छा वो तो हम हैं ही, पर उनके खिलाफ रह के थोड़ा मज़ा आया।
अच्छा, ईशा के साथ काम करने का एक्सपीरियंस भी जानना चाहेंगे, साथ साथ ये भी जानना चाहेंगे आज की यंग ब्रिगेड के साथ जब काम करते हैं सर तो
मैं बड़ा सचेत रहता हूँ, I am on my toes. मैं अपने कंधे पर ये सीनियरिटी का बोझ लेके नहीं चलता।
It's actually true.
मैं तो ये सोचता हूँ कि कैसे मैं इनसे कुछ सीखूं, and I am not saying it modestly, I genuinely mean I am very alert when I am working with younger actors because they are my competition. My contemporaries are my competition, not competition. They are retiring, they are going to get lifetime achievement award. मैंने तो अभी शुरुआत की है।
सेकंड इनिंग्स शुरू किया सर आपने, फर्स्ट इनिंग, वेरी नाइस सर।
हाँ, नहीं, फर्स्ट इनिंग है, इंटरवल शुरू हुआ है। तो I am always trying to learn. Her nervousness was infectious.
बिकॉज़ नर्वसनेस जो है वो बहुत अच्छा साइन है। आप भी, मैं उधर दूसरा इंटरव्यू दे रहा था, आप साइड पे बैठी अपने डायलॉग्स, अपने इंट्रोडक्शन पढ़ रही थी, या बहुत अच्छा कर रही थी, इसलिए आपने जो शुरुआत की स्पीच दी
I have a habit of doing that.
Very good introduction या
कितनी अच्छी थी।
Thank you, thank you.
सो वो ये सब चीज़ें सीखने को मिलती है ना। अब मैं तो वहाँ इंटरव्यू दे रहा था किसी और को, तो मैं देख रहा था कि आप जो है वो बार बार कर रही थी कैसे करना है, वो इम्पोर्टेंट है।
Exactly. अच्छा, आज के टाइम में अगर ऑडियंस की सर बात करते हैं तो वो हर तरह का सिनेमा एक्सेप्ट करते हैं, खास करके content oriented cinema, big starry effect वाला सिनेमा लाइक उनको नहीं चाहिए ना, रियलिस्टिक सिनेमा पसंद करते हैं। लेकिन एज एक्टर्स आप लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है, number one. Number two, challenges कितने बढ़ जाते हैं एक किरदार को जीने में ऑन स्क्रीन?
नहीं, मुझे लगता है कि प्रॉब्लम क्या है कि प्रॉब्लम नहीं, which is a very good thing, not a problem. आज ऑडियंस के पास मनोरंजन के बहुत सारे साधन हैं, बहुत सारे साधन हैं कि इवन टीवी देखना, खाने पे जाना बाहर रेस्टोरेंट में, मॉल में जाना, ये सब, फिर मोबाइल भरा पड़ा है, मोबाइल पे सारे वेब चीज़ें आ रही हैं, तो उनको फिल्में जो हैं वो कहीं ना कहीं रिलेट जब तक नहीं करेंगी, या तो बहुत बड़े पैमाने पे बनी हो फिल्म, लार्जर देन लाइफ, या फिर कहीं ना कहीं इमोशनल जो उसकी हैंडलिंग करेक्ट
कनेक्ट होना चाहिए।
content like you said या
कनेक्ट हो, तो वो अच्छी बात है। I think when I did Khosla का घोंसला, वो पहली ऐसी फिल्म थी जो दो साल रुकी रही थी, कोई ख़रीद नहीं रहा था, और ढाई साल बाद रिलीज़ हुई and it was a big hit.
अच्छा, ईशा खुद को कितना कनेक्ट कर पाई इस रोल से?
देखिए, स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट लड़की है जो आई थिंक आज के ज़माने में कोई औरत नहीं है जो नहीं है। आई um, थिंक अगर हमारी मदर्स को भी इतनी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती and you know work wise and independence wise and society wise, तो वो भी ऐसा ही करती। तो I like the fact that Ashok sir decided कि
एक वुमन सेंट्रिक फिल्म बनाए, ये बार बार हिचकिचाती हैं बोलने, but it's a woman centric film,
हाँ कि नहीं, and showing that a woman is strong, वो दिखाना, क्योंकि लाइक I said पहले भी कि इन्होंने गल मतलब नहीं, but sir even the fact that justice Tyagi आपको दिखाया, अगर बुरे इंसान को दिखा देते कुछ बुरा करते हुए, या जिसके जो कोई ऐसा कितने कि, मैं स्टीरियोटाइप नहीं करूंगी, बट काफ़ी बार होता है एज एन एक्टर बोलते हैं हम किसी को देखते हुए बोलते हैं अरे ऐसा कर रहा है।
strong obviously.
दो अनुपम सर ने भी नेगेटिव रोल किए हैं, बट वो ऐसे प्ले करता है कि लाइक I said कि वो I could relate my self कि अगर मुझे, मैं भी ऐसी हूँ, अगर कोई इंसान कुछ गलत करेगा ना, बट वो वैसे अच्छा इंसान है, तो मैं सच में मुझे वो लगता है आई लाइक बेचारे की कोई होगी, कोई मजबूरी होगी कि गलत किया। तो आई थिंक उसके, उसकी सोच से मैं काफ़ी अपने आप को रिलेट कर पाती हूँ।
और अशोक जी का अनुपम जी को लेने का डिसीजन भी इसीलिए होगा, I think,
I mean, I mean I don't see anyone else doing it.
इस रोल के लिए। अच्छा, सर का क्या थॉट था जब ये स्क्रिप्ट आपको ऑफर की गई? What was your take on the movie?
नहीं, मैंने जैसा कि बताया कि मैं हमेशा सोचता था कि जज एक इंसान भी है, आ, और He narrated me the script, तो मेरा थॉट तो पहले ही पसंद आ गया। देखिए पहले पाँच मिनट में पता लग जाता है कि आपको ये फिल्म करनी है या नहीं करनी है, फिर उसके बाद अपने आप को कन्विंस करते रहते हो।
करनी है नहीं, राइट।
जैसे पहले पाँच मिनट पता लग जाता है कि पिक्चर अच्छी है या नहीं है, बट ज़रूरी नहीं है। मैं फर्स्ट पेज पर देख के डिसाइड करता हूँ कि मैं आगे पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है, but not necessarily that is the best way. My mother कहती है, मेरी माँ हमेशा बोलती थी कि मैं बना रही हूँ, तू बाहर जा अभी, अभी तेरे को कैसा पता लगेगा अच्छा बनेगा।
अच्छा बन रहा है, ट्रू,
तो I felt that it's an interesting plot, it's a great project to be associated with in terms of story. अब स्टोरी टेलिंग में क्या क्या बनता है, but it's too early to sort of let the audience decide now. We have done our best.
अच्छा, एज एन एक्टर अगर बॉलीवुड में काम करने की बात करें सर, आपको 35 इयर्स हो चुके हैं, 500 से ज़्यादा फिल्मों में आप काम कर चुके हैं। What is the best part of working into this industry?
That the God gave me opportunity to be where millions and millions of people want to come. कितने हज़ारों लोग बॉम्बे आते हैं अपनी किस्मत आजमाने, और उसमें से मैं एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्लर्क का बेटा शिमला में आके मैं 35 साल और 515 फिल्में के बारे में बात कर रहा हूँ।
Every डे।
One day I never thought that this will happen, but every day I thought it will happen.
वाह।
यहाँ पर ये जानना चाह रही थी कि जब इस तरह की कोई फिल्म आती है One Day Justice Delivered जैसी, जो एक ही दिन में जस्टिस तो डिलीवर करती है लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को चेंज करने की भी कोशिश करती है, क्योंकि जो फैसला कोर्ट रूम में नहीं हो पाया था वो बाहर आके आ, आपकी अदालत में हो रहा है जस्टिस त्यागी की, तो इसका जो इम्पैक्ट है वो कहीं ना कहीं नेगेटिव होगा, या फिर हम ये भी जानना चाहेंगे कि लॉ एंड ऑर्डर की जो स्थिति है वो बदलने की कोशिश की जाएगी इसके बाद।
नहीं, हाँ, मैंने जैसा कि बताया कि हम जो आम ज़िंदगी में नहीं कर पाते हैं उसको पर्दे पर देखते हैं, चाहे वो लव स्टोरी हो, चाहे वो सामाजिक फिल्मों से जुड़ी बातें हों, पर वो हमारे, अब आप गाना देखते हो या फॉरेन यश जी स्विट्ज़रलैंड में शूटिंग करते हैं, हमको लगता है ना कि हम we transported into that area. Similarly when there is a film made on the system, it somewhere makes you feel चलो यार इसने कुछ तो किया, अच्छा किया, रिवेंज लिया हमारे तरफ से, तो एक सर्टन एस्पेक्ट को शांति मिलती है। वो बात अलग है कि हम आम ज़िंदगी में कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं, but cinema can transport to your position where you can't go otherwise.
Esha, आपसे ये जानना चाहूँगी कि देश कितना ही तरक्की क्यों ना कर ले, लेकिन वो तरक्की तब तक कारगर नहीं हो सकती है जब तक कि हमारे देश का जो जस्टिस सिस्टम है वो बदल ना जाए। आप कितना मानती हैं इस बात को?
um, देखिए मैंने लॉ इसीलिए पढ़ा है कि uh, मैं चाहती थी एक दिन कि जस्टिस बदलूँ, बट मैंने आई थिंक वो मुझे थोड़ा टाइम लगा और तब मैं ये संभली कि you know वो कहावत है ना कि आप जिस दिन आप लोगों को बदलना छोड़ देंगे और ख़ुद को बदलेंगे तब आप बेटर होंगे। और मैंने यही देखा कि जैसे सर ने भी बोला, मैं भी हमेशा भगवान को, यूनिवर्स को, रोज़ थैंक यू बोलती हूँ कि जहाँ रोज़ इतने लोग आना चाहते हैं, मुझे इस इंडस्ट्री में मिला ना, ना ही, और इंडस्ट्री में बस हम आए नहीं, अब इस ज़माने में हैं हम कि आपका ये इंटरव्यू आप अभी ले रहे हैं, आप टीवी पे देंगे, उससे पहले ये ऑनलाइन पहुंच चुका होगा, हम बात कर रहे हैं ऑनलाइन पहुंच चुका होगा। अगर हमें अब हज़ारों हज़ारों करोड़ों अरबों के लोग तादाद में अगर लोग देख पा रहे हैं because of social media, I think अगर हम अपनी वॉइस रेस करें और ऐसा कुछ फिल्म्स करें तो it does impact and affect you deep down. जैसे सर ने बोला, वो जब निकलेंगे ना आपको लगेगा फिल्म देख के कि अरे गलत किया नहीं, क्योंकि काफ़ी बार होता है यार जब आप इतने केसेस होते हैं, Nirbhaya case, it's not a thing to be said, पर उस टाइम पे मैं दिल्ली में थी और uh, सारे मोर्चों में मैंने पार्ट लिया था, कितनी वॉक्स हुई थी इंडिया गेट पे। तो आई फील यू नो ये मूवीज़ देख के आपको लगता है कि काश थोड़ा जस्टिस थोड़ा और डिलेड नहीं होता और टाइम पे डिलीवर होता, तो आपको लगता भी है कि इसको मिला जो वो डिज़र्व करता था, जो न्याय मिला।
जो न्याय मिला वो।
जी,
बहुत बहुत धन्यवाद आपसे हमसे बात करने का, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much. <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया सर आप दोनों का हमारे साथ रहने के लिए पंजाब केसरी Navodaya Times पर।
थैंक यू पंजाब केसरी में आने के लिए। One Day देखिएगा पाँच जुलाई को।
<laughs> बिल्कुल श्योर। और हम व्यूअर्स से भी यही अपील करते हैं कि पाँच जुलाई को जरूर फिल्म देखिए, because where there is justice.
चाहे बारिश पड़ रही हो, चाहे वो तूफान आ रहा हो, पिक्चर देखना पाँच जुलाई को, प्लीज, One Day.
<laughs> और मुझे लगता है मोर और लेस सब कुछ कवर हो गया यहाँ पर। So thank you so much for watching us in Punjab Kesari Navodaya Times. नमस्कार।